अस्सलाम वालेकुम, welcome to Pakistan Stocknetic. उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त जो हैं वो खैरियत से होंगे और वीकेंड जो है वो आपका अच्छा गुजर रहा होगा। तो चलते हैं जी वीडियो की तरफ और डिस्कस करने की कोशिश करते हैं कि मार्केट जो है वो हमारे साथ क्या करने जा रही है। देखिए, जुम्मे वाले दिन जो है वो मार्केट ने हंड्रेड पॉइंट जो है सौ पॉइंट फिर निकाल लिए, जबकि उससे एक दिन पहले जो है वो तकरीबन 600 पॉइंट जो थे वो मार्केट ने डाले थे। तो कोई बात नहीं है, सौ point I don't think so कि इसको इतना कंसीडर करना चाहिए। ये इंशाल्लाह जब हम डिस्कस करेंगे ना कैंडल्स को, तो फिर हम इसके बारे में बात करेंगे कि मुमकिना तौर पर क्या हो सकता है। आ, चलते हैं सर्किट ब्रेकर की तरफ, देखते हैं कि क्या पोजीशन रही। अपर कैप की बात करें, आ, ओके यार, एक ही कंपनी जो है वो फिलहाल अपर कैप नज़र आ रही है। चलें एस एस ऑयल मिल्स को भी शामिल कर ही लें तीन चार हज़ार के साथ, लेकिन चूंकि ज़रा ये शेयर बड़ा है तो इसलिए मैं इसको शामिल कर रहा हूँ, अदरवाइज़ मजबूरी है क्योंकि कुछ और नज़र नहीं आ रहा। लोअर कैप की बात करें तो पाक डाटा कॉम लग गई थल्ले, पंजाबी में कहते हैं थल्ले लगना, तो लोअर कैप हो गया। चलो अच्छी बात है यार, हमने इसका वो डिस्कस किया था चार्ट, तो ऊपर जाने की बजाय नीचे आ गई, चलें गुड हो गया। आ, सारी सारे चार्ट नहीं ना चलने चाहिए, अच्छा अच्छा नहीं होता भाई। तो चलते हैं जी समरी की तरफ और मामलात को डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। अपर कैप और लोअर कैप से थोड़ा सा ये अंदाज़ा हो जाता है कि मार्केट में से अगर पॉइंट निकले हैं तो उसका इम्पैक्ट कितना आया है, और अगर आए हैं तो उसका इम्पैक्ट कितना आया है। तो फिलहाल हंड्रेड पॉइंट्स निकले हैं, लेकिन उसका कोई ख़ास इम्पैक्ट मुझे नज़र नहीं आ रहा। ये जब हम समरी डिस्कस करेंगे तो फिर पता चलेगा कि क्या पोजीशन रही है। समरी में अगर हम देखें तो क्या पोजीशन है ये देखते हैं। देखें दो सौ तीस कंपनीज जो हैं वो माइनस में और एक सौ उनतीस जो है वो एडवांस में। अब देखें निकले सिर्फ सौ पॉइंट ही हैं, लेकिन जो डिक्लाइन है वो दो सौ तीस में नजर आ रहा है। इसका मतलब ये है कि इन ये जो हंड्रेड पॉइंट्स निकले हैं इनका असर काफी ज्यादा हुआ है मार्केट पर। देखने में हंड्रेड है, लेकिन यकीन कीजिए पाँच सौ का इम्पैक्ट है इसका। <clears throat> हर बंदे की अपनी एक सोच होती है, उसका अपने एक देखने का तरीकाकार होता है। कैलकुलेशन के अंदर सौ पॉइंट्स निकले हैं, लेकिन जो मेरी राय है कि इसका जो इम्पैक्ट हुआ है वो पाँच सौ पॉइंट के करीब करीब है कि मार्केट में से जो शेयर्स की कीमतें गिरी हैं वो ऐसे लगता है कि जैसे पाँच सौ पॉइंट निकले मार्केट में से।
हाँ यार, कल के हवाले से वो मैंने ये कहना था कि यार कल माजरत वीकेंड रिव्यू की जो है वो हम वीडियो अपलोड किया करते हैं एवरी वीक, लेकिन ये इस वीक नहीं हो सकी। कल इस कदर मसरूफियत थी कि वो कहते हैं ना यार सर खुजाने का टाइम नहीं मिला, बस कुछ ऐसी पोजीशन ही थी कल। आ, कल ट्रेनिंग सेशन भी था, कुछ वन ऑन वन मीटिंग्स थी, फिर कुछ और मामलात थे, फिर एक सिलसिला बंधा रहा फ़ोन कॉल्स का, तो काफ़ी लेट नाइट तक जो है वो सिलसिला चलता रहा। तो सो टायर्ड मैं, मुझे बिल्कुल जो है ना वो आ, मैं वो वीडियो नहीं बना सका, तो उसके लिए माजरत। बहुत सारे दोस्तों ने पूछा भी, तो लेकिन यार इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि ऐसा ना हो, लेकिन बस कभी कभी हो जाता, कभी कभी हुआ, यानी कि कल शायद पहली बार ही हुआ। तो ये वीडियो मैं बिल्कुल मिस नहीं करना चाह रहा था क्योंकि ये रेगुलर में आती है, तो वीकेंड रिव्यू था, तो चलें उससे पहले एक कंपैरिजन की वीडियो अपलोड हो चुकी थी, क्योंकि नॉर्मली जो है वो मैं फ्राइडे वाले दिन वीडियो अपलोड नहीं करता। तो चलें इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम कोशिश करेंगे कि वीकली रिव्यू जो है वो मिस ना हो। आ, बात हो रही है तो आगे चलते हैं जी, ऑटो असेंबलर की बात करते हैं। अलगाजी के अलावा सारे नीचे <clears throat> गुड हो गया। अब देखिए ना, निकला सिर्फ सौ पॉइंट है, बात point to be noted number one, figures के अंदर सौ पॉइंट निकले हैं भाई। एटलस होंडा में से बाईस रुपए निकले हैं, बड़े गंधारे में से तेरह रुपए निकले हैं, छोटे गंधारे में से तकरीबन साढ़े पांच रुपए निकले हैं। अब ये जरा गिनते जाइएगा, ठीक है। होंडा एटलस कार में से सात रुपए निकले हैं। इंडस मोटर कंपनी चले बहुत बड़ा शेयर है, इसको रहने देते हैं। आ, मिल्लत को भी रहने देते हैं जी, ठीक है। हीनो पाक को भी रहने देते हैं जी, चलें चलें, बाकी का हम जिक्र नहीं करते भाई, ये इम्पैक्ट सौ वाला नहीं है, ठीक है ना। थोड़ा सा ना समझें बात को। ऑटोमोबाइल असेंबलर्स की बात करें, देखिए सौ पॉइंट जो जब निकलते हैं ना, आ, इतना इम्पैक्ट नहीं होता उनका, समझा करें बात को। थोड़ा सा पोर्टफोलियो की काट छांट आज ज़रूर कीजिएगा, ठीक है ना। सामने रख के बैठ जाएं और अपने तमाम शेयर्स का भरपूर जायज़ा लीजिए, जिसको कहते हैं ना डीप डीप ब्रीदिंग नहीं करनी <laughs> उसको डीप एनालिसिस करना है, ठीक है ना। और हाँ, जब आप डीप एनालिसिस करें और आपको शेयर डूबते हुए नजर आए तो फिर डीप ब्रीदिंग जरूर करनी है ताकि सेहत सांस बहाल रहे। अच्छा जी, ऑटोमोबाइल पार्ट्स की बात करें, एटलस बैटरी थोड़ा सा ऊपर। अब देखिए जो ऊपर है वो कितना ऊपर है, सिर्फ डेढ़ रुपया। जनरल टायर नीचे, पैंथर नीचे, लोड्स नीचे। यार लोड्स मेरे पास भी है, मैं चेक करूंगा कितना लाल हुआ है। आ, आ, केबल्स की बात करें, अभी यार इसमें ऑटोमोबाइल में जो असेंबलर्स हैं ना यार, कुछ कुछ मामला थोड़े से ना मुझे ख़राब लग रहे हैं, ख़ास तौर पर ऑटोमोबाइल्स के हवाले से। तो जिन जिन के पास है वो ज़रा इसको रिकैलकुलेट कर लें, ठीक है। आगे चलते हैं। ये मैं ऑटोमोबाइल असेंबलर की बात कर रहा हूँ, जिस जिसके पास भी है वो रिकैलकुलेशन ज़रूर करे, नहीं तो फंस जाएंगे। एक होता फंस जाना, एक होता फंस जाना, ठीक है ना, तो फंस जाएंगे। ऑटोमोबाइल पार्ट्स की बात करें, ये ये इसके ऊपर भी इम्पैक्ट आया है, लेकिन उतना नहीं आया जितना यार असेंबलर्स के ऊपर आया है। केबल्स की बात करें, वेव्स हमारा नीचे, इसको रिकैलकुलेट करेंगे जी। 25 का हमारा आइडिया था कि 25 पर ये रुकेगा, 25 तक जाएगा, 25 तक गया, 25 तक रेजिस्टेंस भी की इतने, और उसके बाद नीचे। अब ये नीचे कहाँ तक जा सकता है, वो नीड To बी रिकैलकुलेट। मैं हमेशा अपनी वीडियो के अंदर कहता हूं कि देखिए जो कैलकुलेशन या जो बात होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन या पाँच दिन, not more than that. उसके बाद you must recalculate. Recalculate करेंगे, उसको री एनालाइज करेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरफ को जाना है आपने। हाँ यार, मुझे याद आया कि मैंने आप लोगों से अर्ज़ की थी कि जिस किसी का पोर्टफोलियो जो है वो एक मिलियन से कम है, वो पाँच लाख का है या सात लाख का है, तो वो मेरे साथ राब्ता करे। आ, उनके लिए थोड़ा सा सिस्टम सोच रहे हैं, सोचा है मैंने, ठीक है, तो उनसे बात करेंगे। जिनका पोर्टफोलियो पाँच लाख, छः लाख, सात लाख, आठ लाख, चाहे तीन लाख वाले भी राब्ता कर लें, it doesn't matter. लेकिन जिनका पोर्टफोलियो एक मिलियन से ऊपर का है वो अभी राब्ता ना कीजिएगा प्लीज़। वो बताऊंगा कि उन्होंने राब्ता मेरे साथ कब करना है, ठीक है ना। अभी आ, उनके लिए गुंजाइश नहीं है, रियली बिजी। तो छोटे पोर्टफोलियो वाले राब्ता कर लीजिएगा यार, अगर किसी का मूड हो। वैसे कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने मेरे साथ राब्ता करना है। सीमेंट की बात करें, सीमेंट ने थोड़ा बेहतर परफॉर्म किया है एज़ कंपेयर टू दीगर जो सेक्टर्स हैं। डीजी खान थोड़ा बेहतर हुआ है, लेकिन जिस अंदाज से इसके बारे में बातें हो रही थी कि ये 150 तक जाएगा, I don't think so. लेकिन अगर चला जाए तो अच्छी बात है यार, मुझे क्या, मेरे पास तो नहीं है।
<coughs> दीवान सीमेंट ने दो दिन कैप शैप लगाए, फिर उसके बाद वापस आ गया सेवेंटी टू पैसे। चलें, अच्छी बात है। एफ सी सी एल भी नीचे, फ्लाइंग के भी दो कैप, उसके बाद नीचे। कोहाट में से छः रुपये निकल गए। मैपल लीफ, आपको याद होगा जब हमने मैपल लीफ का चार्ट डिस्कस किया था तो उसमें हमने इसके दो लेवल डिस्कस किए थे। <laughs> अभी तक ये उन्हीं लेवल्स में घूम रहा है और लोगों ने बड़े पैसे कमाए हैं उससे, और हमें वैसे किसी ने मिठाई भी नहीं भेजी। कोई बात नहीं यार, <coughs> हमने कौन सा आपसे कहा था कि खरीदें या बेचें, डजेंट मैटर। <coughs> उसके बाद <coughs> बस यार, और फिलहाल पावर के हालात पता नहीं क्यों दिन ब दिन माड़ा ही होते जा रहे हैं, हालांकि पावर के अंदर तो पावर होनी चाहिए। आगे चलें जी, केमिकल सेक्टर की बात करें। यार ये पेंट का मुझे याद नहीं रहा चार्ट डिस्कस करना, आज तो हम किसी और का चार्ट डिस्कस कर रहे हैं पेपर एंड बोर्ड में से। यार कल इंशाल्लाह, कल इंशाल्लाह, वादा नहीं है, आ, कोशिश करूंगा मैं, बर्जर का करेंगे जी चार्ट डिस्कस। अल्लाह। अच्छा जी, उसके बाद निमर शिमर सारे नीचे। कमर्शियल बैंक्स की बात करें, यार हालात जो है ना वो पंजाबी में कहते हैं वाह भाई ख़राब है। ये ये सर जी सौ पॉइंट का इम्पैक्ट नहीं है। आ, मैंने यकीन कीजिए मुझे टाइम ही नहीं मिला समरी देख के, ये मैं आपके साथ ही देख रहा हूँ। और ये वीडियो बनाने का एक ये फ़ायदा है ज़रा कि चलो आपके साथ मैं मैं भी समरी देख लेता हूँ, नहीं तो टाइम ही नहीं लगता, कभी किसी का फ़ोन, कभी कुछ कभी कुछ। <clears throat> इस तरह ज़रा डिटेल में टाइम मिल जाता है यार आपके साथ, बड़ा फ़ायदा होता है मुझे भी। यार बैंक्स में ना ये आ, अभी कुछ चीज़ें रुक नहीं रही, कहीं पर रुके तो कोई मैं मुंह से बात निकालूं, कुछ मामलात आगे चलें। आ, यार एच बी एल कहाँ तक पहुँचा है, किधर है? हाँ एच बी एल ने रिकवर किया है यार थोड़ा, ठीक है, गुड है। आ, बाकी भी इंशाल्लाह कर जाएंगे। वो थोड़े से मामला थे वो फैटअफ फुटअफ के, वो निकल निकल गए हैं। देखिए फैटअफ के हवाले से ना एक बात आप याद रखिएगा, मैं इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाऊंगा अगले साल, सॉरी इसी साल जून के महीने में इसके इसको उन्होंने रिवाइज करना है अपने डिसीजन को। रिवाइज से क्या करना है कि उन्होंने दोबारा चेक करना है। सर जी जून में भी नहीं निकलना आप लोगों ने, ठीक है ना, इसलिए ना एवं उम्मीदें शुम्मीदें ना लगाएं।
वो हमें पता है कि ये कितने पानी में है जो लोग काम कर रहे हैं। ये सर नहीं निकलेंगे, जून में भी नहीं निकलेंगे। दो रीजंस हैं। नंबर एक कि अब कुछ लोग माइंड ना कीजिएगा, देखिए जब घर का सरबराह जो होता है ना, ये इस पे इंशाल्लाह वीडियो भी डाउनलोड अपलोड करूंगा मैं। जब घर का सरबराह जो है ना वो घर के बाहर खड़ा होकर कहता कहा है ना कि हम चोर हैं, तो फिर सर उसके बाद आप जो मर्जी कर लें, फिर लोग आपको चोर ही समझते हैं, ठीक है ना। तो हम जहाँ भी जाते हैं मुल्क के अंदर या मुल्क के बाहर, हम कहते हैं जी हम चोर हैं, तो ठीक है ना भाई, फिर आप फैटफ में फंसे हुए हैं ना, आप निकल निकलेंगे तो फिर पता लगे। अगले जून में भी नहीं निकलेंगे सर आप, इसलिए आपने जो भी बाइंग एंड सेलिंग करनी है उसमें इस चीज़ को फैक्टर इन कर लीजिए। ये पिछले जब मीटिंग हुई थी ट्वेंटी ट्वेंटी के एंड पे, उस पर भी जो मेरे उस वक्त जो करीब थे लोग, हमने हमने उस वक्त भी ये डिस्कस कर लिया था और हमने इसको फैक्टर इन किया था कि मार्च में हमने नहीं निकलना, फरवरी के एंड पे। तो सर नहीं निकले, जून में भी नहीं निकलेंगे। ये चलें, अब तो ये चीज़ें रिकॉर्ड हो रही हैं ना, आ, नहीं निकलेंगे सर। एक उसका फैक्टर ये है कि हमारे साहब जो है वो जहाँ जाते हैं चोर चोर की आवाज़ लगाते हैं कि हम मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं। और दूसरी चीज़ जो है वो ये प्रॉब्लम है कि किसी ने <clears throat> आने वाले दिनों में हमारे हमसाये से मूव करना है, ठीक है। आ, तो हमारे हमसाये से चूंकि उन्होंने मूव करना है तो इसलिए उनको हमारी ज़रूरत है और हमें वो उस वक्त तक पिंच डाउन करके रखेंगे जब तक वो वहाँ से निकल नहीं जाते, क्योंकि अगर हम फैटम में से फ्री हो जाते हैं तो फिर हम उनकी बात आसानी से नहीं ना मानेंगे, फिर तो हम पैसे मांगेंगे उनसे और वो पैसे देने का उनका मूड नहीं है सर इस वक्त, तो इसलिए वो फ्री काम करवाना चाहते हैं हमसे, तो हमें वो दबाएंगे इसमें। सो let's see क्या होता है। उम्मीद है कि हम साय वाली बात भी आप समझ गए होंगे और घर के बड़े वाली बात भी समझ गए होंगे। आगे चलते हैं जी। इंजीनियरिंग सेक्टर सारा नीचे, कोई एक कंपनी भी ऊपर नहीं मासवाए मुगल के। अमरेली की मैंने बात की थी, आप सब लोगों को याद होना चाहिए मैंने क्या कहा था। बाकी सर फिलहाल कुछ नजर नहीं आ रहा। फर्टिलाइजर सेक्टर में मिला जुला रुझान, और जी फर्टिलाइजर ये 110 के गेम करीब ही घूमता रहता है, कभी एक रुपया ऊपर कभी एक रुपया नीचे, कभी एक रुपया ऊपर कभी एक रुपया नीचे। तो स्टेबल शेयर है ना असल में। ज़्यादातर ये जो फर्टिलाइजर के शेयर होते हैं ना ये स्टेबल ही होते हैं, ये बस थोड़ा सा तंग करते हैं, ज़्यादा नहीं करते। अब ये ना कह दीजिएगा कि एफ एफ बी एल को क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, उसको भी ठीक हो जाएगा। पर्सनल फूड की बात करें, अल शहीर नीचे, क्लोवर, फौजी फूड सारे नीचे। आ, नेशनल फूड ने थोड़ी सी रिकवरी दिखाई थी, लेकिन बाद में इसको पता नहीं क्या हुआ यार, इसको रिकैलकुलेट करेंगे। आ, मेरे पास वैसे नहीं है। ट्रीट श्रीट सारे नीचे। थोड़ा सा ना यार, थोड़ा सा कंजर्वेटिव हो जाएं आप, जो हालात चल रहे हैं। ग्लास एंड सिरामिक्स की बात करें, सारे नीचे यार, वो जेड़ा पर नो ही लाल। <laughs> इंश्योरेंस सेक्टर भी सारा यार, वो मेरा शेयर भी नीचे दस दसो यार। <laughs> E F U life insurance भी नीचे। हालांकि मैंने आपसे कहा भी था कि यार खरीदे ताकि मैं बेचूं, लेकिन आपने मेरी बात नहीं मानी यार। बुरा नहीं है, बताना नहीं किसी को। आगे चलें। इन्वेस्टमेंट बैंक्स की बात करें, इन्वेस्टमेंट बैंक्स में यार दो तीन शेयर्स हैं मेरी नज़र में, वो ज़रा नीचे आ जाएं अपनी वो क्या कहते हैं दायरे के अंदर, तो फिर हम उसको देखेंगे। लेकिन उनमें से आप यकीन कीजिए, चलें आपको ये बता ही देते हैं कि ये जितने भी शेयर्स ग्रीन है ना, <laughs> इनमें से कोई नहीं है। <laughs> कि इन्वेस्टमेंट बैंक्स में से जो तीन दो तीन शेयर मेरी नज़र में है जो ग्रीन है उनमें से कोई नहीं है। चलें ये हिंट दे देते हैं आपको, तो इंशाल्लाह जब वो थोड़ा बेहतर होंगे तो फिर उसका नाम भी लेंगे। अभी को फंस ना ना जाए यार लेके। आ, अभी तो मामला फॉलिंग नाइफ की तरफ जा रहे हैं। शिफा नीचे, सिद्दीक टिन प्लेट नीचे, पिजारो वाले भाई ने डुबो दिया सबको। मुदारबाज नहीं यार, बस और कुछ नहीं है। ऑयल एंड गैस पीपीएल नीचे। <laughs> लगता है ये 89 लगाएगा। <laughs> चले यार 89 लगाए ना तो चलो मैं इजाज़त देता हूँ आपको। आ, जितना आपने खरीदना ना उसका पच्चीस परसेंट खरीद लीजिएगा। चलें यार पचास परसेंट खरीद लीजिए, क्या याद करेंगे। Oil and gas marketing companies के हालात काफ़ी माड़े हैं यार। ओके, शेल यार, ये शेल के बारे में मुझे कुछ दोस्तों ने पूछा था कि जी उन्होंने पता नहीं किसी ने 215 पे खरीदा होगा, किसी ने 211 पे। तो मैंने आपसे गुजारिश ये की थी कि इसने भी राइट्स दिए हैं, राइट्स भरे जा चुके हैं, उसका इम्पैक्ट आया है, इसलिए थोड़ा सा सब्र कर लें, तो सब्र कर लें प्लीज़। पेपर और बोर्ड की बात करें, ये सेंचुरी पेपर मिल का आज हम डिस्कस करेंगे जी चार्ट। मैरियट आज चौदह भी तोड़ गया, चलो अच्छी बात है, इसको भी रिकैलकुलेट करेंगे। फार्मास्यूटिकल में सिरल ने थोड़ा रिकवर किया है और बाकी के हालात वैसे के वैसे ही हैं। एजीपी के हवाले से बहुत बातें हो रही थी, इसने पता नहीं कहाँ चले जाना है, वो कहीं नहीं गया जी, वो वापस आ गया, मेरे पास नहीं है सर। पावर जनरेशन की बात करें, हम्म, ओके, पावर जनरेशन में के बारे में लोगों ने बहुत हाइप क्रिएट की हुई थी चंद कंपनीज के हवाले से कि पता नहीं उनको पैसे मिलने वाले हैं, और आप यकीन कीजिए वो तमाम के तमाम लाल हैं, ठीक है ना, जिनको पैसे मिलने वाले थे, जिनके बारे में हाइप क्रिएट की हुई थी। यार पैसे मिलेंगे तो सबको मिलेंगे, कुछ ये हो, ये थोड़ी होता है कि सिर्फ वो चंद मखसूस लोगों को पैसे मिले और बाकी लोगों को ना मिले। यार ऐसी बातों पे ना ना जाया करें, और ख़ास तौर पर मुझे तो ना ही भेजा करें। रिफाइनरीज सॉरी नीचे यार, जब ढाई सौ रुपये वाला शेयर जो है वो अगर वो सेवेंटी सेवन पैसे पॉजिटिव है तो कोई पॉजिटिव नहीं है भाई, वो भी नेगेटिव ही है। बाइको शाइको सारा नीचे, वाह जी वाह, शुगर चली है फिर यार, ये लोगों को शुगर ही ना हो जाए कहीं यार। शुगर निकालते हैं फिर नेक्स्ट इंशाल्लाह, शुगर बर्जर पेंट की बारी, बर्जर पेंट के बाद इंशाल्लाह किसी शुगर की बारी। सिंथेटिक और नीचे चला गया है। <laughs> यार मैंने भेज दिया था, मैंने आपको हर वीडियो में कहता हूँ कि सर कोई बंदा मुझे ना कह दे कि जी मैंने खरीदा हुआ <laughs> मैंने सर उस वक्त बेचा था, बांगे दोहल मैंने कहा था कि भाई मैंने बेच दिया है। चाहे मुझे एस सी पी की तरफ से नोटिस ही आ जाता है, आपको पता है ये जुर्म है शेयर का नाम लेके और उसका लेवल बताना, ये जुर्म है एस सी पी के, हाँ ना, इसलिए मैं ज़रा थोड़ा सा एहतियात करता हूँ। वैसे तो मैं यूके में हूँ, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, मेरे ऊपर ये इस कानून का इतलाक नहीं होता, लेकिन फिर भी चलें यार, पाकिस्तानी तो है ना। अच्छा जी, वो तेरी सारे नीचे, आ, ओके, अवेंसन नीचे, सारे नीचे, चलो छोड़ें जी। टेक्सटाइल कंपोजिट में गुल अहमद का डिस्कस हो गया था, निशात चुनिया का डिस्कस हो गया था। यार ये उस दिन ना मुझे याद आया कि मैंने जब ये इसका कंपैरिजन अपलोड किया था ना, तो उसमें ना एक मिस्टेक हो गई थी जब हम अर्निंग पे आउट्स के बारे में बात कर रहे थे, तो पे आउट्स में एक मिस्टेक थी, तो उसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। वो एक दोस्त ने भेजा था लिख के, तो मैंने उसको बड़ा अप्रिशिएट भी किया कि यार दैट्स गुड साइन कि उन्होंने उस गलती को पकड़ा। देखें जब कोई चीज़ हम वीडियो बनाते हैं तो छोटी मोटी मिस्टेक तो हो जाती है ना यार, तो लेकिन यह है कि दैट्स गुड, मैं बिल्कुल माइंड नहीं किया, मैंने मैंने उनको अप्रिशिएट किया। तो वो सर वो माइंड वो पे आउट्स में एक गलत कोड हो गई थी चीज़, उसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। और गुल अहमद टेक्सटाइल वाले लोगों ने मुझे काफ़ी सज़ा दी है वो वीडियो बनाने की <laughs> ठीक है ना, जिनके पास वो शेयर था, तो भाई मैंने अब उसको मैंने तो नहीं ना नीचे गिराया, ना ही मैं ऊपर लेके गया हूँ, तो उसको भी प्लीज़ इग्नोर करें। आगे चलते हैं जी। बस यार और कुछ नहीं है इंशाल्लाह। टेक्सटाइल का भी हमने डिस्कस कर दिया। अब बारी है आ, किस कम किसकी, इंशाल्लाह शुगर की। शुगर की इंशाल्लाह यार एक दो कंपनीज निकालते हैं। वीविंग शीविंग में वैसे कुछ नहीं है, ट्रांसपोर्ट सारे ही नीचे। ये पीआईए के बारे में कुछ लोगों ने हाइप क्रिएट की हुई थी कि पता नहीं इसने कहाँ तक जाना है <laughs> वो कहीं तक नहीं गया, वापस आ गया। वैसे आपकी बात है, मेरे पास था, मैंने बेच दिया था। मैं ये छोटे मोटे शेयर जो मेरी नज़र में आते हैं वो मैं वैसे ही खरीद के रख के बेच देता हूँ, मैं किसी को बताता ही नहीं, क्योंकि किसी को बताओ तो वो कहते हैं लो जी ये तो कचरा शेयर है, ये तो ऐसे है, ये तो वैसे है, तो बस ठीक ही है यार। आ, उसके बाद P I B T L नीचे, सारा कुछ ही नीचे है यार, आज तो ऊपर है ही कुछ नहीं, तो ये तो सौ की बात नहीं है, ये तो पाँच सौ की बात है। आगे चलें जी, तो देखते हैं कि चार्ट पर क्या पोजीशन है और कैंडल क्या कहती है। जब हमने कैंडल को बड़ा किया तो कैंडल ने हमें कुछ बताया, और बताया ये कि सर अगर आप गौर करें इस चीज़ पर, अब ये कैंडल हम मैं जल्दी ख़त्म कर रहा हूँ। देखिए जुमे वाले दिन बनी जो कैंडल, उसकी शक्ल देख लें, उससे पांच दिन पहले जो कैंडल बनी थी उसकी शक्ल देखें, और उससे पहले जो बनी थी उसकी शक्ल देखें। क्या इन तीनों कैंडल्स की शक्ल, जिसामत, ऊपर की विक जिसको हम लोग ऊपर वाला डंडा भी कहते हैं, सर ये कुछ आपस में मिलते जुलते नहीं है? <laughs> तो क्या ख्याल है, कल फिर क्या होने जा रहा है? <laughs> अब मैंने कुछ नहीं कहा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि अपना अपना इंतजाम कर लें। अ, अ, वो इंग्लिश में कहते हैं बेल्ट टाइटनिंग, ठीक है ना, तो वो कर लें, क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि जब हम कैंडल्स को डिस्कस करते हैं कि कोई ज़रूरी नहीं है कि ये वैसा ही रिजल्ट निकले, लेकिन चूंकि पहली दो बार ऐसा रिजल्ट निकल चुका है कैंडल के बनने के बाद, तो देयर इज अ प्रोबेबिलिटी कि आइंदा भी ऐसा हो। लेकिन इस चीज को देखिए कि जो कि बहुत अहम चीज है कि यहां पर भी पहले ग्रीन थी, ठीक है, और उसके बाद ये वाली कैंडल बनी है, राइट। यहां पर भी पहले ग्रीन थी। <laughs> अब मैं डराने नहीं लगा, यकीन कीजिए कि वीडियो बनाने से पहले मैं कैंडल नहीं देखी, इसलिए मुझे बड़ा मजा आ रहा है कैंडल वीडियो बनाने का ना। अगर पहले चीजें देखी हो ना तो मजा नहीं आता सर वीडियो बनाने का। आपको पता होता आपने क्या देखा है, फिर वो अल्फाज बना बना के जेहन में रखे होते हैं सर, कोई टेस्ट नहीं आता। अब ये देखिए, क्या ये तीनों की तीनों सिचुएशन एक जैसी हैं कि नहीं? अगर ये तीनों सिचुएशन एक जैसी है तो क्या जो दो बार पहले रिजल्ट निकला है <laughs> क्या कल वही रिजल्ट निकलने जा रहा है? बस सर, इसके ऊपर मैं और कोई बात नहीं करूंगा, ना मैं कोई इंडिकेटर लगाऊंगा, ना मैंने कोई जिगजैग लगाना है, ना मैंने आरएसआई चेक करनी है। बस ये मैंने आपके सामने रख दी है तस्वीर, अब फैसला आप करें और कमेंट करके बताइएगा कि कल क्या होने जाना है। कोई जरूरी नहीं है कि ऐसा हो, लेकिन दो बार ऐसा हो चुका है तो क्या तारीख अपने आप को दोहराती है? Let's see tomorrow. आगे चलते हैं। आज हम जिस कंपनी का चार्ट, टेक्निकल चार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं वो है जी सेंचुरी पे board and paper and board mill. अच्छा शेयर है, आ, इसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग भी समझा जाता है, लेकिन ये बेचारा जो है इसने अपना हाई लगाया है आ, जनाब तकरीबन एक सौ बत्तीस रुपये का, और एक सौ बत्तीस रुपये का हाई लगाने के बाद ये जो है ये अब नीचे की तरफ रवां दवां है, और इस वक्त जो इसकी प्राइस है वो तकरीबन एक सौ तेरह रुपये है। <clears throat> यहां पर अगर हम बोलिंजर बैंड का इस्तेमाल करें, जो कि एक इंडिकेटर है, कि वो क्या कहता है। देखिए, बोलिंजर बैंड के बारे में ये राय दी जाती है कि जब कोई शेयर या इंडेक्स की कैंडल जो है, जब वो इसके लोअर लेवल को टच करती है तो there is a chances of reversal, कि वहां से रिवर्सल के चांसेस हो सकते हैं। अब ये गुज़िश्ता तकरीबन तीन सेशन से अगर हम चार सेशन से कर लें जी, गुज़िश्ता तकरीबन चार सेशन से ये शेयर जो है ये साइडवेज हुआ हुआ है, ना ज़्यादा ऊपर जाने के मूड में है ना ज़्यादा नीचे जाने के मूड में है। जबकि इससे पहले अगर आप ये जायज़ा लें तो तकरीबन इसके अंदर जो गिरावट थी is just like a falling knife, वो अब थम चुकी है। <coughs> तो अब शायद यहां से ये रिवर्स कर सकता है according to Bollinger band. According to me नहीं है सर, <laughs> मेरे मुताबिक नहीं है, बोलिंजर बैंड के मुताबिक है। अगर रिकवर ना करे तो मैं जिम्मेदार नहीं हूँ, बोलिंजर बैंड जिम्मेदार। आरएसआई देख लें इसकी, तो आरएसआई क्या कह रही है? आरएसआई जो है वो भी फ्लैट है। ये देखिए ना, ये दोनों चीजें एक दूसरे को सपोर्ट कर रही हैं। मैंने यहां पर जिक्र किया कि ये साइडवेज है, ठीक है सर।
और जब हमने इसकी आरएसआई देखी तो वो भी स्ट्रेट लाइन की शक्ल इख्तियार करने को जा रही है, उसमें ना तो ऊपर की तरफ कोई खम है ना नीचे की तरफ कोई खम है। सो ये इंडिकेशन होती है साइडवेज की कि शेयर का प्रोग्राम ऊपर का या नीचे का कोई ख़ास नज़र नहीं आ रहा। बिल्कुल ये सादा सा तजज़िया था। तजज़िया क्या था, बस गपशप थी वीडियो के हवाले से। उसमें हमने एक चार्ट भी डिस्कस कर लिया, कैंडल्स भी डिस्कस कर ली। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कल मार्केट में क्या होने जा रहा है। और आखिर में एक बार फिर जो है वो मैं ये कहता चलूँ कि जिन लोगों का पोर्टफोलियो जो है वो एक मिलियन से कम का है, चाहे वो तीन चार लाख का ही क्यों ना हो, वो लोग मेरे साथ राब्ता कर सकते हैं। लेकिन जिनका पोर्टफोलियो एक मिलियन से ऊपर का है, अभी प्लीज़ वो राब्ता ना कीजिएगा। मैंने पहले शायद को थोड़ा सा क्लियर अल्फाज में नहीं कहा था, तो काफ़ी दोस्तों के फ़ोन आए जिनका पोर्टफोलियो बड़ा था, फिर मुझे उनसे माजरत करना पड़ी, तो उनका भी टाइम ज़ाया हुआ, मेरा भी हुआ। तो बराए मेहरबानी वो लोग सिर्फ राब्ता करें जिनका पोर्टफोलियो छोटा है। ठीक है सर, तो बस जी आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।